नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। आपका ये दोस्त अरुण ने एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। तो दोस्तों, आज एक एलईडी टीवी हमारे पास आई है रिपेयर करने के लिए और इसको हम लोग रिपेयर करेंगे और इसके बारे में समझेंगे इसमें होने वाली प्रॉब्लम्स क्या है और इसको दूर कैसे करेंगे। तो जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये डिस्प्ले पे इस तरीके की कुछ फ्लक्चुएशन हो रही है और पिक्चर नहीं आ रहा है। तो अगर इस तरीके की फॉल्ट आती है तो आप लोग कैसे रिपेयर करेंगे और कैसे इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे, कैसे ढूंढेंगे, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आइए हम ये LED TV repair करते हैं और पूरे वीडियो में आप लोग बने रहें, जिससे हमारे द्वारा जो भी आपको यहाँ पे डिटेल्स दी जा रही है उसको अच्छी तरीके से आप लोग केयरफुली देखते रहें और इस तरीके की प्रॉब्लम अगर आती है तो आप भी इसको आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं मल्टीमीटर को अपना ग्राउंड पे ड्रॉप को कनेक्ट कर दिया हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे सप्लाई चेक करता हूँ। तो यहाँ पे आपको 12 वोल्ट की सप्लाई मिल रही है, जैसा कि आपको यहाँ पे मल्टीमीटर में दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हमें मदरबोर्ड की सारी सप्लाइयाँ चेक कर लेनी होती हैं। कभी-कभी इन सप्लाइयों की वजह से भी ये फॉल्ट आती है। तो यहाँ पे आपको चेक करने पे 12 वोल्ट की सप्लाई मिल जाएगी। आपको बोर्ड में कुछ सप्लाइयाँ चेक करनी होती हैं जो इम्पोर्टेंट होती हैं, वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखो एक कॉयल लगी दोस्तों, यहाँ पे 1.2 वोल्ट की सप्लाई मिलेगी। ये कॉयल लगी है, छोटी सी कॉयल, ये 1.2 वोल्ट की कॉयल है। यहाँ पे आप इसको चेक कर सकते हैं। और उसके बाद आपको एक कॉयल और मिलेगी, वो 5 वोल्ट की कॉयल होगी, उसको भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ दोस्तों। तो ये आप चेक कर लें, यहाँ पे भी एक 5 वोल्ट की कॉयल है और इस पर भी 5 वोल्ट पूरे एक्यूरेट होनी चाहिए, कम ज़्यादा होगी तब भी दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पे जैसा कि मैं आपको चेक करके दिखा रहा हूँ, इसको यहाँ पे कॉयल पे ही चेक कर आप देख सकते हैं चेक करके। ये 5 वोल्ट की सप्लाई है, 5.15 वोल्टेज यहाँ पे हमको मिल रहा है। मैं आपको ये जैक वायर निकाल के आपको दिखा देता हूँ कॉयल, जिससे आप अच्छे से समझ सकें। तो यहाँ पे आपको कॉयल दिखाई दे रही है और इस कॉयल पे आपको सप्लाई चेक कर लेना है। तो ये सारी सप्लाइयाँ अगर आपको बराबर मिल रही हैं 1.2 और 5 वोल्ट की और 3.3 की मेमोरी पे जाती है, वो भी आप चेक कर सकते हैं। तो मेरा सेट ऑन है दोस्तों, तो इसका मतलब 3.3 मेरा ओके ही है। और यहाँ पे आप कनेक्टर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे 12 वोल्ट की सप्लाई कनेक्टर पे मिलती है, वो तो आपको पहले से ही मालूम है। बोर्ड मेरा 12 वोल्ट सप्लाई पे काम करता है। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ पे कुछ कैपेसिटर लगे हुए हैं, इन कैपेसिटर को आपको अच्छे तरीके से देख लेना है, कोई कैपेसिटर फूला हुआ तो नहीं है, कोई लीकेज तो नहीं है, कोई डैमेज तो नहीं है। ये सब सारी चीज़ें आपको अच्छे से जांच लेनी है। उसके बाद हम लोग पैनल की तरफ चलते हैं और पैनल में भी कुछ चीज़ें हमको देख लेना होता है, क्योंकि कभी-कभी बोर्ड की प्रॉब्लम से इस तरीके की फॉल्ट आती है, कभी-कभी पैनल्स के भी प्रॉब्लम से भी आती है। तो यहाँ पे मैंने पैनल निकाल लिया है, वायर डिस्कनेक्ट कर दिया है L V D S cable, और यहाँ पे हमको कुछ डस्ट दिखाई दे रही है। और ये हमारी जो है D C to D C I C है। ये पूरा एरिया हमको यहाँ पे चेक कर लेना है। यहाँ पे भी एक आईसी आपको लगी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे हमको जैसा कि मैं चेक कर पा रहा हूँ, कोई सामान हमको जला वाला दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसको हमें ध्यानपूर्वक से देख लेना है और इसको हम डस्ट को एक बार साफ़ करके क्लियरली देख लेते हैं, कोई सामान हमको यहाँ पे जला या ओपन तो नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये मुझको यहाँ पे एकदम ओके लग रहा है, यहाँ पे भी हमको फॉल्ट दिखाई नहीं दे रही है। इसके बाद हमको क्या करना होता है दोस्तों, यहाँ पे बारह वोल्ट की सप्लाई आती है और ये फ्यूज़ के through DC to DC IC को जाती है। तो ये आपको ये भी ट्रैक कर लेना है, ये यहाँ से सप्लाई बारह वोल्ट की जाती है कि नहीं जाती है, तो इसको भी आपको देख लेना है। ये सप्लाई बारह वोल्ट की जाएगी तभी पैनल पे सप्लाई बनेगी, तभी ग्राफिक्स बनेगा। तो ये सप्लाई जा रही दोस्तों क्योंकि ग्राफिक्स बन रहा है, फ्लक्चुएशन हो रहा है। तो एक बार हम लोग अब चलते हैं, इसको फिर से कनेक्ट कर देते हैं और उसके बाद हम लोग चलते हैं मदरबोर्ड की तरफ। और मदरबोर्ड में एक हम कैपेसिटर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, दो कैपेसिटर लगे होते हैं, किसी किसी में एक ही लगा होता है, तो यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा है। और इस तरीके की फॉल्ट कभी-कभी आती है दोस्तों। मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ ट्राई करके देखता हूँ, उसके बाद आपको मैं चेक करके भी दिखा देता हूँ। तो पहले मैं सबसे पहले ये जो हमारी कीबोर्ड की वायर है इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। अब कीबोर्ड की वायर मैं दोस्तों यहाँ पे लगा दे रहा हूँ। उसके बाद ये जो कैपेसिटर हमको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक कैपेसिटर लगाते हैं और फिर देखते हैं कि हमारी प्रॉब्लम सही होगी कि नहीं होगी। क्योंकि मैंने इसके पहले भी पाया हुआ था कैपेसिटर लीकेज था और इसी वजह से भी प्रॉब्लम्स आ रही थी। एक टीवी मेरे पास आई थी इस तरीके की, तो मैं उसमें ये रिपेयर कर चुका हूँ, इसलिए मैंने सोचा आप सभी के लिए वीडियो बनाऊँ। तो यहाँ पे मैं कैपेसिटर लगा के ट्राई करता हूँ, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है करंट जो हमारा सही से फ़िल्टर नहीं होता है और इस वजह से भी हमारी सप्लाई की फॉल्ट की वजह से डिस्प्ले की प्रॉब्लम्स आपको दिखाई देती है। तो ये कैपेसिटर आप लगा के चेक कर सकते हैं, ये भी नहीं सही होगा तो लगाने से तब फिर आप डिस्प्ले पर जाएंगे दोबारा से, क्योंकि हमें सारी चीज़ें चेक करने पे ओके मिल रही हैं। तो मैं कैपेसिटर लगा के टीवी को ऑन करके देख लेता हूँ दोस्तों। आइए हम लोग सेट को ऑन करते हैं और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि मेरा सेट यहाँ पे ओके हुआ है कि नहीं हुआ है। फिर अगर अगर कोई प्रॉब्लम दिखती है तो उसके आगे हम लोग टेस्ट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा सेट जैसा कि देख पा रहे हैं ऑन हो गया है और अच्छी तरीके से ग्राफिक्स आ गई है। तो ये फॉल्ट जो ये कैपेसिटर की वजह से थी, कभी-कभी ये फूले हुए या लीकेज आपको मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ये सही दिखाई दे रहा था। तो मैंने यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा दिया है पैंतीस वोल्ट हज़ार एम एफ डी का, और उसके बाद मेरा सेट ओके हो गया दोस्तों। अच्छी खासी पिक्चर आ रही है और इसको मैं सीधा कर लेता हूँ। देख रहे हैं यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई देगी, कोई फ्लक्चुएशन नहीं मिलेगी और आपका सेट अच्छी तरीके से काम करेगा। दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें और इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का।